नमस्कार दोस्तों, मैं Suresh यादव आप सभी का अपने YouTube channel Khatu Shyam English वाले में स्वागत करता हूं। दोस्तों मैं आज आपको इस वीडियो में पढ़ाने जा रहा हूं inviewof. नो, बहुत बढ़िया यूज है। देखिए यहाँ पे inviewof का मतलब क्या होता है। inviewof का मतलब होता है किसी चीज को देखते हुए। जैसे मैं बोलूं कि in view of your love, आपके प्यार को देखते हुए। In view of your request, आपकी रिक्वेस्ट को देखते हुए, आपकी विनती को देखते हुए। जब मैं आप कह सकते हैं in view of your work, आपके काम को देखते हुए। In view of your teaching, आपके पढ़ाने के तरीके को देखते हुए। ओके, आप ऐसे भी कह सकते हैं in view of in view of your way of teaching, आपके मतलब पढ़ाने के तरीकों तरीके को देखते हुए। ऐसे ही आप यूज़ कर सकते हैं inviewof. तो inviewof का मतलब होता है किसी चीज़ को देखते हुए। तो देखते हैं यहाँ पे सेंटेंस को दोस्तों। In view of your work, आपके काम को देखते हुए, we have decided to mushroom your salary, हमने निर्णय लिया है, हमने विचार किया है कि आपकी सैलरी को बढ़ा देंगे। तो मशरूम का मतलब होता है बढ़ाना, इंक्रीज करना। तो आप यहाँ पे इंक्रीज की जगह आप मशरूम वर्ड का भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे कह सकते हैं आप in view of your work, आपके काम को देखते हुए, we have decided to mushroom your salary, हमने निर्णय लिया है, विचार किया है कि आपकी हम सैलरी बढ़ाएंगे। यहाँ पे अगला सेंटेंस देखिए, in view of his poverty, उसकी गरीबी को देखते हुए, she denied to marry him, उससे शादी करने से उसने मना कर दिया, है ना। जैसे कह सकते हैं कि in view of his poverty, उसकी गरीबी को देखते हुए, she denied to marry him, उससे शादी करने के लिए उसने मना कर दिया। तो आप इन इस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं कहीं पे भी, आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से, in view of family's problem, घर की दिक्कतों को देखते हुए, I have decided to join a job, कि मैं कोई नौकरी ज्वाइन कर लूँ, इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं आप inviewof. तो किसी चीज़ को देखते हुए, किसी चीज़ के मद्देनज़र रखते हुए को ही आप ऐसे कह सकते हैं, मद्देनज़र रखते हुए, किसी चीज़ को देखते हुए, तो उसे आप english में कहेंगे inviewof. और व्यू ऑफ के बाद, ऑफ के बाद जो चीज़ होगी उसका नाम लगा दीजिए आप, बस वो सेंटेंस बन जाएगा आपका। जैसे in view of exam, exam परीक्षा को देखते हुए, इस तरीके से। In view of your hard work, आपकी परिश्रम के, आपके मेहनत को देखते हुए, इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं इसका। तो ऐसी english सीखने के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Khatushyamenglishwala, thanks for watching my video, thank you guys.